गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे हिंदी फर्स्ट पोएम चाँदनी रात, जिसे लिखा है मैथिली शरण गुप्त जी ने। इसमें उन्होंने रात का मनोहारी वर्णन, मनोहारी मतलब मन को हारने वाला, प्रस्तुत अंश पंचवटी खंड का वैसे लिया गया है। प्रकृति की छटा का सुंदर रूप बड़ी ही माधुर्य के साथ अभिव्यंजित हुआ है। चाँदनी रात का मनोहारी वर्णन सुंदर शब्दों में चित्रित किया है। कवि जो है, कवि ने इस कविता में, ये जो कविता है उनकी, ये कविता पंचवटी नाम का उनका जो खंड काव्य है, कवि कविताओं का जो खंड है उससे लिया गया है। यहाँ पे प्रकृति की छटा मतलब क्या, प्रकृति के जो अलग अलग रूप है उस रूप को बड़े ही माधुर्य, बहुत ही मिठास भरे शब्दों से अभिव्यक्त किया है, अभिव्यंजित किया है, मतलब यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, प्रस्तुत किया है। तो इसमें उन्होंने प्रकृति का कौन सा रूप, तो प्रकृति का चाँदनी रात का जो मनोहारी, मन को हारने वाला जो सुंदर रूप है, उस सुंदर रूप को यहाँ पे उन्होंने वर्णन किया है। कवि मैथिली शरण गुप्ता देखते हैं चाँदनी रात के बारे में कवि का क्या कहना है। सो शुरू करते हैं चाँदनी रात। चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जलथल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में। देखो चारू चंद्र, चारू मतलब सुंदर, चारू का मतलब है सुंदर। चारू चंद्र की चंचल किरणें, चंचल किरणें, चंचल मतलब क्या, जो एक जगह पर स्टिल नहीं होती, तो किरणें कभी कम कभी ज़्यादा कभी यहाँ वहाँ तो भागती रहती है। इसलिए कहा है कि चारू चंद्र की चंचल किरणें, सूर्य सॉरी चंद्र जो है, सुंदर चंद्र जो है, उसकी जो चंचल किरणें वो खेल रही है जलथल में। मतलब क्या, चांदनी रात में आकाश में सुंदर चंद्रमान शोभायमान है। चंद्रमा, चंद्रमा मतलब क्या, चाँद, चाँद शोभायमान है, उसकी जो किरणें हैं, उसकी जो प्रकाश है, वो प्रकाश पूरे धरती पर और अंबर पर बिछी हुई। तो ऐसे मानो वो धरती और अंबर के साथ मानो क्या कर रहा है, लुका छुपी या फिर अटकल खेल रहा है। ऐसा लगता है जैसे जल और ज़मीन के साथ खेल रही है। उसकी जो किरणें, वो किरणें क्या करें, जल और ज़मीन, अवनी और अंबर, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है, अवनी मतलब धरती और अंबर तल में, अंबर तल में मतलब क्या, आसमान में, उसकी जो प्रकाश है उसकी प्रकाश पूरी धरती पर और आसमान में फैली हुई है। तो पहले इसमें उन्होंने क्या बताया कि चारों चंद्र की चंचल किरणें, मतलब सूरज जो चंद्रमा है उसकी जो किरणें हैं वो कहाँ पे, जलथल में, जलथल में पानी में और पृथ्वी पर खेल रही है। स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है, पूरे आसमान में उसकी, उसका प्रकाश है, प्रकाश फैला हुआ है और वही प्रकाश धरती पर और अंबर मतलब क्या आसमान में और धरती पर भी, अवनी, अवनी मतलब क्या धरती, धरती पर भी फैला हुआ है। पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से, मानो झूम रहे हैं तरु भी मंद पवन के झोंकों से। अब ये जो चाँदनी रात है, चाँदनी रात बहुत ही खूबसूरत है, तो इससे धरती है, धरती बहुत प्रसन्न हो गई। तो धरती जो है अपनी प्रसन्नता या फिर अपनी जो खुशी है, खुशी कैसे जाहिर करती है, पुलक प्रकट करती है धरती। पुलक प्रकट मतलब क्या, प्रसन्नता।
प्रसन्नता प्रकट करते थे। कैसे? हरित तृणों के नोकों से। हरित तृण, तृण मतलब क्या? घास। तो घास के जो स्प्राउट होते हैं ना, तने जो होते हैं, तो वो जो है वो क्या कहते हैं, मंद हवा में झूल रहे। तो मानो पृथ्वी जो है, पृथ्वी अपनी प्रसन्नता, अपनी जो खुशी है, खुशी को क्या करे, जाहिर कर रही है, सेलिब्रेट कर रही है। मानो झूम रहे तरु भी मंद पवन के झोंकों से। और उसके साथ चाँदनी रात है और चाँदनी रात में मंद हवा, हवा जो है, हवा धीमी धीमी हवा चल रही है और धीमी धीमी हवा में जो तरु, तरु मतलब वृक्ष, बड़े बड़े पेड़ जो होते हैं, वो वृक्ष जो है, वो वृक्ष भी क्या करे, इसमें झूम रहे मंद पवन के झोंकों से। ठंडी ठंडी हवा, मंद हवा, धीमी धीमी जो हवा चल रही है, हवा के झोंके जो चल रहे हैं, उस झोंकों में क्या हो रहा है, ये जो तरु मतलब वृक्ष है, वृक्ष भी क्या करे, झूम रहे हैं। इस तरह से धरती अपनी प्रसन्नता प्रकट कर रही है। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, क्या है क्या ही निस्तब्ध निशा, है स्वच्छंद सुगंध मंद वह, निरानंद है कौन दिशा। कवि चंद्रमा के स्वच्छ प्रकाश में निखरी हुई रात्रि का वर्णन करते हुए कहते कि चांदनी गजब की निर्मलता है, क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह। ओके, क्या कहे कि चांदनी रात की जो सुंदरता है, ये जो चांदनी रात है, ये गजब की निर्मल है और यह रात कित, कितनी शांत है। क्या ही स्वच्छ चांदनी यह है, क्या ही निस्तब्ध दिशा, निस्तब्ध निशा, निस्तब्ध मतलब शांत, निशा मतलब रात। तो कवि कहते हैं कि कितनी स्वच्छ और शांत है ये निशा, ये शांत कितनी, ये रात जो है, रात कितनी शांत है और कितनी सुंदर है। और इस रात में, इतनी सुंदर रात में सुमंद गंध यह है, स्वच्छंद सुमंद गंध, यहाँ पे खुशबू है, रात की जो खुशबू है, रात की खुशबू यहाँ पे फैल रही है। गंध, सुमंद गंध मतलब खुशबू, खुशबू यहाँ पे फैल रही है और इतनी फैल रही है कि निरानंद है कौन दिशा। निरानंद मतलब जिसमें आनंद नहीं होता, निरानंद का मतलब क्या होता है, जिसमें आनंद नहीं है। तो ऐसी कौन सी दिशा है जिसमें आनंद नहीं है? मतलब कवि का कहने का मतलब है कि ये जो रात है, ये रात इतनी सुंदर, इतनी स्वच्छ, इतनी सुगंध भरी है कि हर एक दिशा जो है, हर एक दिशा इसे खुश हुई है। इसलिए उन्होंने क्वेश्चन किया, निरानंद है कौन दिशा, कौन सी ऐसी, कौन सी ऐसी दिशा बाकी है जिसके अंदर आनंद नहीं है। मतलब हर एक दिशा में क्या है, आनंद ही आनंद फैला हुआ है। बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप, पर कितने एकांत भाव से, कितने शांत और चुपचाप। उसने कहा कि रात का समय, रात का समय होने के बाद भी क्या है कि सब अगर हर जगह पे शांति, हर जगह पे शांति भी फैली हुई है, सब शांत लग रहा है, फिर भी नियति नटी के कार्यकलाप मतलब रात के रूप में जो नटी है, जो रात है, रात के समय जो क्रियाकलाप होते हैं, रात के समय जो काम होते हैं, वो काम तो अभी भी चालू। तो रात जो है, रात अपना काम कर रही है, बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप चुपचाप, पर कितने एकांत भाव से। रात, रात रूपी नटी जो है उसके कार्यकलाप, उसकी क्रियाकलाप क्या है, चालू ही है, लेकिन कितने शांत भाव से, एकांत भाव से और शांत और चुपचाप, मतलब किसी को बिना डिस्टर्ब किए उसके कार्यकलाप चालू है। विशेषता यह है कि यह सब कुछ शांत ढंग से और एकांत भाव से चुपचाप हो रहा है, कहीं कोई कोलाहल नहीं है, कोई शोर शराबा नहीं है। मतलब क्या कि रात है, इसका मतलब नहीं कि सब शांति से सोए हुए। ओके, रात में जो निशाचर होते हैं, फिर रात में जो काम करने वाले लोग, अ, जानवर होते हैं वो अपने काम चुपचाप या फिर रात जो है रात अपना काम कर रही है। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर। है बिखेर देती वसुंधरा, वसुंधरा मतलब पृथ्वी, मोती सबके सोने पर, जब सब सो जाते हैं तो वसुंधरा मतलब धरती, धरती क्या करती है कि मोती बिखेर देते हैं कहाँ पे, आसमान में। मतलब क्या, रात के समय होते हैं क्या होता है, रात के समय में आसमान में तारे दिखाई देते हैं। ओके, तो ये जो तारे हैं, तारों को देखकर कवि ने ऐसे कल्पना की मानो ये धरती नहीं है वसुंधरा, ये वसुंधरा है जो धरती है, धरती ने क्या किया, सारे जो मोती मोती बिखेर दिए हैं। रवि बटोर लेता है इनको सदा सवेरा होने पर। रवि मतलब सूर्य, रवि मतलब सूर्य, सूर्य सूर्य जब उगता है, सुबह जब सूर्य उगता है तो क्या करता है, ये जो सारे तारे हैं ये तारों को मानो बटोर लेता है। मतलब क्या होता है, सुबह जब होती है तो सूरज की किरणों की वजह से जो तारे या फिर जो स्टार्स ट्विंकलिंग करते रहते हैं, तो वो जो स्टार्स है वो स्टार्स क्या होते हैं, गायब, एक्चुअली गायब नहीं होते। क्या होता है कि सूरज की रोशनी के सामने उनकी रोशनी जो उनकी लाइट क्या होती है थोड़ी फेड हो जाती है, तो इसलिए वो दिखाई नहीं देते। तो इसलिए कवि ने ऐसी कल्पना की मानो वो जो तारे हैं, तारे क्या होते हैं, सूर्य आने के बाद सारे तारों को बटोर लेता है, अपने जेब में रख लेता है और विरामदायिनी अपनी संध्या को दे जाता है। शून्य शाम तनु जिसके उसका नया रूप छलकता है। और शाम को वो बटोर लेकर क्या करता है, और विरामदायिनी अपनी संध्या, जब सुबह होती है, सुबह तो रात क्या करती है, आराम करती रहती है। कोई शाम का होता है संध्या जो रात जो है रात क्या करती है, आराम करती है। तो सूरज क्या करता है, विरामदायिनी अपनी संध्या को दे जाता है। वो जो तारे जो है, तारे मानो क्या करता है, वो शाम को दे जाता है, संध्या जो है संध्या को दे जाता है जो आराम करती है, ताकि शून्य शाम तनु जिसके उसका नया रूप छलकता है। रात को वापस जैसे शाम होती है, सूरज ढलता है, सूरज ढलने के बाद जैसे ही अंधेरा हो जाता है तो वापस ये जो तारे हैं, वापस तारों से क्या होता है, आसमान भर जाते हैं। तो संध्या के पास सूरज क्या करता है, सारे तारे बटोर के संध्या मतलब शाम को दे जाता है, ताकि सूरज के जाने के बाद वही मोती वापस वो आसमान में बिखेर दे। पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बन, उसके सन्मुख स्वच्छ शिला पर धीरे धीरे निर्भीक मन। क्या हुआ है कि पंचवटी, पंचवटी कहाँ पे तुम्हें पता है, पंचवटी नासिक में है। पंचवटी की स्टोरी तुम्हें पता है, जब राम लक्ष्मण और सीता जब वनवास में तो उन्होंने जो झोपड़ी बनाई थी, वो झोपड़ी में पांच पिलर थे, पांच खंभे लगे थे, चार बाजू में चार, मिडल में एक खंभा लगा था। वो जो पांच वट थे, वट मतलब क्या मालूम है, बनियान ट्री। तो वो जो पांच थे, तो वो झोपड़ी के मतलब जैसे कि वो लोग वहाँ से, तुम्हें पता है ना कि सीता को रावण भगा के लेके जाता है, फिर उन लोग वहाँ से वापस अयोध्या आते हैं, तो झोपड़ी वही की वही है, राइट। और आगे जाके वही झोपड़ी में जो पांच पिलर थे उसके पांच वट वृक्ष हो गए, तो वही पंचवटी है, मतलब पांच वट। पंचवटी की छाया में सुंदर पर्ण कुटीर बना। वहाँ पे कहना कि उसकी छाव में कहा कि वहाँ पे एक सुंदर कुटीर, कुटीर मतलब क्या, झोपड़ी, एक सुंदर सी झोपड़ी बनी हुई है। कवि पंचवटी का वर्णन करते हुए कहते हैं कि वट के पांच वृक्ष की छाया में घास फूल और पत्तों से बनी एक झोपड़ी है।
सुंदर पर्ण कुटीर बना, उसके सन्मुख, उसके सामने, सन्मुख मतलब सामने, उसके सामने एक स्वच्छ शिला, शिला मतलब पत्थर, उसके सामने एक स्वच्छ शिला पर, एक पत्थर के ऊपर धीर वीर निर्भीक मना, उसके सामने जो पत्थर है उस पत्थर के ऊपर एक कोई वीर बिना डरे निर्भीक निर्विघ्न शिला पर एक वृद्ध मन वाला और निडर योद्धा विराजमान है। कहा कि वो जो पंचवटी है, पंचवटी की छाया में एक सुंदर सी कुटी, एक झोपड़ी बनी है, उसके सामने एक पत्थर है, उस पत्थर के ऊपर एक धीर योद्धा जो है, ओके, निडर होके, निडर मन से वहाँ पे बैठा हुआ है, दृढ़ और वीर योद्धा। जाग रहा यह कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है, भोगी कुसुमा योगी सा बना दृष्टिगत होता है। और कवि में लास्ट में कहा है कि जाग रहा यह कौन धनुर्धर, धनुष्यधारी, धनुर्धर मतलब धनुष्यधारी। कवि कहते कि पंचवटी के सामने कवि ने देखा है ना कि कोई एक वीर योद्धा वहाँ पे बैठा है, तो कवि ने ये कल्पना की है, कवि ने ये पूछा है कि जाग रहा है कौन धनुर्धर मतलब धनुष्यधारी, ये कौन धनुष्यधारी है जो अभी भी जाग रहा है जबकि भुवन भर सोता है। भुवन भर सोता है मतलब क्या, सारी पृथ्वी है, सारी पृथ्वी पर सब रात के समय में सब सो गए, जब रात के समय में सब सो गए हैं तो ये कौन सा धनुर्धर तो अभी भी जाग रहा है। भोगी कुसुमा तथा योगी सा, जो क्या करे, भोगी इंसान की तरह सगृहस्थ के जैसा, योगी जैसा दिख रहा है। जाग रहा यह कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है, योगी सॉरी भोगी कुसुमा बुध योगी सा बना दृष्टिगत होता है। तो कवि कहते कि ये कामदेव सा भोगी, ये कामदेव सा भोगी कौन है जो संन्यासी जैसा बना हुआ दिखाई दे रहा है। उसे देखने के बाद एक संन्यासी का रूप उसके सामने आ जाता है। तो इस तरह से रात के समय में या फिर रात का वर्णन करते हुए रात के समय में क्या-क्या होता है, रात कैसी होती है, कैसे चंद्रमा आता है, चांदनी रात होती है, उसके बारे में कवि ने इस कविता में बताया है।